Hello guys, मैं हूं अमित। भाई हमारी एल्यूमिनियम वाली जो फाउंड्री है, जो फर्नेस है, जो हमने एक सिलेंडर को यूज़ करके बनाई थी, जो कि एल पी जी से पावर्ड होती है, वो तो आपने देखी होगी। उसका हम जो है जनरली यूज़ भी करते हैं, जिसमें कि हम अपना एल्यूमिनियम पिघलाते हैं। लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना एक electric arc furnace बनाई जाए जो कि बिजली से चले, यानी कि मेटल को बिजली से पिघला दें। और साथ ही साथ में हमारी जो सिलेंडर वाली फर्नेस है उसका टेम्परेचर लगभग बारह सौ डिग्रीज तक जाता है, तो वो जो है लोहे को नहीं पिघला पाती, यानी कि एक लिमिट है। लेकिन शायद हमारी जो electric arc furnace होगी वो लोहे को भी पिघला पाएगी, क्योंकि ज़्यादा टेम्परेचर हम अचीव कर पाएंगे और बिजली से चलेगी। खास बात तो ये है। तो देखते हैं कि कैसे बनती है, किस तरीके से काम करेगी। एकदम डिफरेंट सा ही आइडिया है और आपके सामने बनाने वाले हैं। तो फटाफट शुरू करते हैं। आप लोग नीचे जो लाइक का बटन है वो जल्दी से दबा दो और प्लीज़ ऐसा कुछ भी ट्राई मत करना, करो तो बहुत ही ध्यान से करना। दोस्तों किसी भी फर्नेस के अंदर जो टेम्परेचर्स होते हैं वो बहुत हाई जा सकते हैं, तो हमको एक ऐसे मटेरियल की ज़रूरत होगी जो कि उन हाई टेम्परेचर को झेल सके, सस्टेन कर सके। तो यहाँ पर electric arc furnace के केस में हम लोग यूज़ करेंगे एक इस तरीके की ईंट का, जो कि है भाई एक फायरbrick। और ये जिस मटेरियल से बनती है उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत हाई होता है और साथ ही साथ में इसमें कोई क्रैक्स भी नहीं आते, क्योंकि ये बहुत ही पोरस होता है। इसमें छोटे छोटे छेद होते हैं जिससे कि एयर पास हो सकती है, तो इसलिए ये सेफ चीज़ भी है और साथ ही साथ में इंसुलेटर का काम भी करेगी। एक ये जो ईंट है इसकी कीमत लगभग सात सौ रुपये है, तो आप लगा सकते हो भाई कितनी महंगी ये फायरbrick है। तो इसी का यूज़ करेंगे अपना जो फर्नेस है उसका आउटर शेल बनाने के लिए। और इस ईंट को भाई देखो मैं लगभग दो हिस्सों में काट रहा हूं बराबर में। दोस्तों फायरbrick बहुत ही सॉफ्ट होती है, इसलिए हम एक इस तरीके की आरी से इसको काट सकते हैं और साथ ही साथ में काटने पर बहुत बारीक डस्ट निकल सकती है, इसलिए मास्क का यूज करेंगे। दो पीस हो गए हमारे पास में, तो इसमें से अब जो एक पीस है उसको फिर से काटना है लगभग एक या फिर डेढ़ इंच की जगह छोड़ के, यानी कि कुछ यहां से भाई एकदम सीधा। तो भाई यहां पर कुछ इस तरीके के दो पीसेस मिलेंगे। अब हम क्या करेंगे कि ये वाला जो पीस है ना, इसके अंदर एक होल बनाएंगे और ये जो है हमारी फर्नेस के ढक्कन का काम करेगा।
तो भाई कुछ ऐसी शेप मिलने के बाद में इसको ऐसे आड़ा रखना है और यहाँ पर इसका ये जो एज है एक होल करना है ड्रिल की मदद से। दोनों साइड में होल करने के बाद में साइड में भी यहाँ पर होल करना है, लेकिन थोड़े से मोटे बिट से। लेकिन यहाँ पर डिफरेंस ये है कि इन होल्स को तो हमने देखो इतना छोड़ दिया, ऊपर से खोल दिया, बट इस वाले को हमको नीचे तक देना है। देखो मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ इस तरीके से लगभग पैंतालीस डिग्रीज के एंगल पे। ये स्ट्रक्चर रेडी होने के बाद में जो दूसरा पीस था भाई, उसमें हमें दो होल्स बनाने, एक यहाँ पर और एक दूसरा साइड में यहाँ पर। तो भाई फाइनली कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर्स बन चुकी हैं। ये जो है बेसिकली इसके ढक्कन का काम करेगा, लेकिन भाई कोई भी electric furnace के अंदर हमको एक आर्क जनरेट करनी होती है, यानी कि स्पार्क होता है। अब वो स्पार्क जनरेट करने के लिए हम लोग यूज करेंगे एक वेल्डिंग मशीन का, लेकिन वेल्डिंग में आपको पता है कि जो मेटल है वो पिघलता है, तो उसके लिए हमको खास इलेक्ट्रोड बनाने होंगे और वो बहुत ही सिंपल चीज़ से बनेंगे, जो कि भाई इस तरीके की बैटरीज होती हैं, जो बड़े वाले सेल होते हैं ना, इसमें ग्रेफाइट की रॉड होती है अंदर, तो वो निकालते हैं पहले। और भाई यहाँ पर है देखो इसका एक ग्रेफाइट का इलेक्ट्रोड, जिसको हम जो है बड़े ही ध्यान से बाहर निकाल लेते हैं। और ये जो ग्रेफाइट है ना भाई, बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर को रेजिस्ट कर सकता है, और साथ में आपको पता होगा कि ग्रेफाइट बिजली को कंडक्ट भी करता है, इलेक्ट्रिसिटी आराम से फ्लो होती है। तो अब इसको लगाते हैं भाई एक होल्डर के अंदर। दोस्तों इस वेल्डिंग मशीन का यूज़ करेंगे तो अब इसको पावर में लगाते हैं। लो दोस्तों ये दोनों जो इलेक्ट्रोड हैं ये देखो इन होल्स में इस तरीके से फिट आ जाएंगे। और अब मैं इनको टच कर रहा हूं, मैंने जो है यहाँ पर भाई चश्मा लगा रखा है और इनको टच करने पर होगा स्पार्क बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर का, तो बहुत ध्यान से मैं इन दोनों को टच करूंगा। देखो, और फर्स्ट टाइम में यहाँ पर आग भी लगेगी because इसके ऊपर देखो कुछ ऑयल सा लगा हुआ है। और आप लोग देखो कि ये जो स्पार्क बन रहा है ना भाई, ये सारा कमाल करेगा ये। तो भाई मॉडल कुछ ऐसा है कि ये जो ढक्कन है इसको ऊपर रख देंगे और इन दोनों को जब हम टच करेंगे तो देखो अंदर स्पार्क होगा। और भाई साहब ये देखो, और भाई इसके अंदर जो है बहुत ही ज़्यादा हाई टेम्परेचर है और इलेक्ट्रोड की हालत देखिए एकदम लाल हो जाते हैं। और ये जो हमने दो होल्स बनाए हैं ये देखो काम आएंगे इसको सेफली उठाने के, और हम इसको ऐसे करके स्टोर भी कर सकते हैं। जब हमको ढकना हो तो भाई हम इस तरीके से जो है इसको वापस से भी ढक सकते हैं बिना टच किए किसी भी चीज़ को।
तो भाई इसका ढक्कन लगाते हैं, एल्यूमिनियम है फर्नेस में, and let's give it a test कि ये इसको मेल्ट करता है कि नहीं। मुझे खुद नहीं पता कितना टाइम लेगा। दो सौ एम्पियर्स का इसमें करंट है और स्पार्क हो रहा है भाई। और भाई लगभग पच्चीस सेकंड्स हो चुकी हैं, देखिए कितनी लाल हो रखी है। तो उठा करके देखते हैं भाई ढक्कन को कि अंदर मेटल देखो जो डेफिनेटली गर्म हुआ है, बट यार ये मेल्ट नहीं हुआ है, हल्का फुल्का हुआ है, लेकिन यहाँ पर लिक्विड नहीं है, तो मुझे लगता है कि थोड़ा ज़्यादा देर इसको रखना पड़ेगा अंदर। तो भाई इस बार मुझे उम्मीद है कि जो मेटल है वो मेल्ट हो गया होगा। जल्दी से इसको हटाते हैं और भाई साहब आप लोग देखो कि यहाँ पर हमारा जो मेटल है वो एकदम लाल हो रखा है बिल्कुल। भाई साहब एल्यूमिनियम इसमें पिघल गया और I hope कि मैं इसको टच भी कर सकता हूं क्योंकि बहुत ज़्यादा इंसुलेटिंग चीज़ है। हालांकि मैंने ग्लव्स पहने हैं। और अब हम जो है कुछ इस तरीके से इसको इस ईंट के अंदर पोर कर सकते हैं। देखो यार पिघला हुआ एल्यूमिनियम जो कि हमने पिघलाया हमारी electric arc furnace में आपके सामने बना करके। बिल्कुल बेसिक चीजों के साथ शुरुआत करी हमने और यहां पर एंड रिजल्ट मेटल सक्सेसफुली इसने पिघला दिया है। तो भाई जो हमारा आइडिया है वो यहां पर बेहतरीन तरीके से काम किया है, मजा आ गया। तो अगर आपको आया मजा तो लाइक जरूर से कर देना भाई प्लीज। आपके लाइक से इस तरीके की जो काफी मेहनत वाली वीडियोस होती है ना वो बनाने में मजा आता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो और भी मस्त मस्त वीडियोस के लिए कर लो जल्दी से। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।